अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ keema cutletes recipe by Nazia Farhan की। keema cutletes बनाने के लिए हमें आधा किलो मटन का keema ले लेना है। टू टेबल स्पून अदरक लहसुन हरी मिर्च का पेस्ट ऐड करें। हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर सकते हैं। चम्मच ज़ीरा पाउडर ऐड करेंगे, आधा चम्मच धनिया पाउडर ऐड करेंगे, एक चाय का चम्मच रेड चिली पाउडर ऐड करेंगे, एक चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे, टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर देंगे। एक प्लेट में आधा कप दूध ऐड करके दो से तीन ब्रेड स्लाइस को दूध में अच्छी तरह सोक करेंगे। उसके बाद हम मिक्सचर में ऐड करेंगे। बारीक कटा हुआ पुदीना, बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे, एक नींबू का रस ऐड कर देंगे। बारीक कटी हुई प्याज डाल के सभी को हल्के हाथों की मदद से अच्छी तरह मिक्स करेंगे और एक से आधा घंटा मैरिनेशन के लिए रख देंगे। एक घंटा मैरिनेशन के बाद तेल की मदद से हाथों को अच्छी तरह ग्रीस कर लेंगे। जिस शेप में आपको खीमे के कबाब रेडी करने हैं उसे उस शेप में रेडी कर लेंगे। इसी तरह मैंने सभी खीमे के कबाब बना के रेडी कर दी हूँ। अब हम इसे ब्रेड क्रम्ब में कोट करेंगे। यहाँ मैंने फ्रेश ब्रेड क्रम्ब का इस्तेमाल किया, अगर आप चाहें तो रेडीमेड ब्रेड क्रम्ब भी यूज़ कर सकते हैं। दोनों साइड से कबाब को ब्रेड क्रम्ब में अच्छी तरह कोट कर लेंगे। इसी तरह मैंने सभी कबाब की टिक्की को ब्रेड क्रम्ब में कोट कर ली हूँ। अब हम इसे एग में डीप करेंगे। तो मैंने यहाँ बीट कर ली हूँ एग को नमक और काली मिरी ऐड करके। पैन में ऑयल को गरम करेंगे। जब पैन में ऑयल अच्छी तरह गरम हो जाए, अंडे में डीप करके टिक्कियों को डालते जाएंगे। मीडियम टू लो फ्लेम पे एक साइड से इसे अच्छी तरह गोल्डन ब्राउन करेंगे। जब वो एक साइड से गोल्डन ब्राउन हो जाए, उसे पलट के दोनों साइड से अच्छी तरह गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन करने के बाद इसे अब हम निकाल लेंगे। तो हमारे keema cutletes बनके रेडी हो चुकी है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाली सभी वीडियो आप तक ज़रूर पहुंचे। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। इसके फीडबैक मुझसे मेरे कमेंट बॉक्स और इंस्टाग्राम आईडी पे पिक्चर्स के साथ सेंड कर सकते हैं। अपना ख्याल रखें और मुझे अपनी दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।